जय हिंद साथियों, नमस्कार। साथियों 28 अगस्त 2022 को वित्त विभाग से जारी एक परिपत्र जो NPS से संबंधित है, उसको लेकर कई प्रकार की शंकाएँ, कई प्रकार की भ्रांतियाँ उत्पन्न हो रही है और विशेषकर उन साथियों के सामने बहुत बड़ी दिक्कत पेश हो रही है जिन्होंने NPS से राशि आहरण कर ली है। तो इस परिपत्र के संदर्भ में हम कुछ बातें करेंगे। क्या इस परिपत्र को लेकर डरने की जरूरत है? जिन्होंने राशि का आहरण कर लिया है, क्या वे NPS लेने के इच्छुक है? तो ये संपूर्ण बातें इस परिपत्र के माध्यम से हम समझेंगे। तो इसमें विषय स्पष्ट लिखा हुआ है कि दिनांक एक एक दो हजार चार और उसके बाद जो नियुक्त कार्मिक है उनके लिए पुरानी पेंशन योजना है वो सरकार ने लागू कर दी है, लेकिन 2005 निरसित होने के उपरांत भी NPS के अंतर्गत आहरण प्राप्त करने के संबंध में, तो इसमें स्पष्ट यहाँ पर यदि हम देखें तो लिखा हुआ है कि यदि आप यहाँ देख पा रहे हैं तो यह स्पष्ट लिखा हुआ है कि राज्य सरकार के निर्णय के अनुसार एक एक दो हजार चार और उसके बाद नियुक्त कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करने और 2005 निरसित किए जाने की अधिसूचनाएँ जारी की जा चुकी है। तो यहाँ स्पष्ट कहा है कि एक एक दो हजार चार और उसके बाद नियुक्त कर्मचारी यदि NPS आहरण हेतु आवेदन कर रहे हैं तो ये एक गंभीर विषय है। यह कब कहा जा रहा है? यह कहा जा रहा है 28 अगस्त 2022 को। तो मैं उन साथियों के लिए कह दूँ कि जिन्होंने इस तारीख से पहले यदि आहरण कर लिया है तो उनको डरने की कोई जरूरत नहीं है। उस राशि का समायोजन करने का तरीका भी सरकार ही बताएगी। आगे इसमें कहा है कि इस संबंध में यह निर्देश जारी किए जाते हैं कि एक एक दो हजार चार और उसके बाद नियुक्त कर्मचारी यदि राज्य सरकार की अधिसूचना दिनांक उन्नीस पाँच दो हजार बाईस लागू होने के उपरांत भी NPS से अंतरण अंतर्गत आहरण के लिए आवेदन करते हैं तो ये माना जाएगा कि वह राजस्थान सिविल सेवा नियम 2005 के अंतर्गत NPS का ही सदस्य बना रहना चाहते हैं और राज्य सरकार के निर्णय के अंतर्गत पुरानी पेंशन योजना का लाभ प्राप्त नहीं करना चाहते। साथियों, यहाँ मैं इस परिपत्र से इत्तेफाक नहीं रखता क्योंकि उन्नीस पाँच दो हजार बाईस को जो अधिसूचना जारी हुई थी उसमें इस बात का कहीं जिक्र नहीं किया गया था कि जो सदस्य, जो कार्मिक NPS से आहरण करेगा उसको यह माना जाएगा कि वह NPS का सदस्य बने रहने का इच्छुक है। तो इसको लेकर कतई डरने की जरूरत नहीं है, नहीं माना जाएगा कि वह NPS लेने का इच्छुक है। लेकिन हाँ, इस परिपत्र के बाद 28 अगस्त के बाद यदि कोई कार्मिक NPS के लिए आवेदन करता है तो वो नियमों का उल्लंघन माना जाएगा, क्योंकि वित्त विभाग के द्वारा इसमें स्पष्ट कर दिया गया है। अतः इस परिपत्र के माध्यम से दिनांक एक एक दो हज़ार चार और उसके बाद नियुक्त कर्मचारियों को स्पष्ट किया जाता है कि यदि कोई इस पर परिपत्र के जारी होने के उपरांत, यानी 28 अगस्त के बाद NPS के अंतर्गत आहरण के लिए आवेदन किया जाता है तो इसे गंभीरता से लिया जाकर राज्य सरकार के निर्देशों का उल्लंघन माना जाएगा और राज्य बीमा विभाग उस कार्मिक के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई प्रस्तावित करेगा। तो साथियों, यहाँ तीन प्रश्न निकल के आए कि पहली बात, NPS से राशि आहरण करना क्या सही है? तो हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि यदि सरकार की ओर से कोई ऑर्डर जारी नहीं होता है कि आप राशि का आहरण कर सकते हैं तो ये गलत है, नहीं करें, क्योंकि अपनी जितनी राशि जमा है उसका कोई न कोई समायोजन जरूर करेगी। प्रश्न नंबर दो आपका कि यदि हमने आहरण कर लिया है तो क्या होगा? तो इस परिपत्र के जारी होने से पहले यदि आपने कर लिया है तो उसके लिए सरकार कोई न कोई दिशा निर्देश अवश्य जारी करेगी, या तो वह राशि जमा होगी या जो जीपीएफ में राशि जमा जो होनी है वो जितनी बची है वो हो जाएगी। और इस परिपत्र के जारी होने के बाद कोई भी साथी NPS से राशि आहरण नहीं करें, क्योंकि यह स्पष्ट सरकार के निर्देशों का उल्लंघन हो। तो साथियों, यह एक आवश्यक जानकारी जो आपके लिए मैंने प्रस्तुत की। उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी और यदि किसी प्रकार की भ्रांति है, किसी प्रकार का आपको शंका है तो उसका समाधान भी इस वीडियो से हो गया होगा। मिलेंगे किसी और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ, लेकिन जाते जाते एक विनम्र निवेदन कि यदि आप इस चैनल के सदस्य नहीं हैं तो सदस्य जरूर बने और अपने साथियों को ये वीडियो शेयर भी जरूर करें। जय हिंद।